आइए करते हैं गुजरात की बात और जानते हैं कि इसमें किसानों के लिए क्या है खास। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि मिलने से राज्य के किसान काफी खुश हैं। गुजरात के सत्तावन लाख से अधिक किसानों को पिछले तीन साल में 12 किश्तों के तहत बारह हजार पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए डीबीटी के माध्यम से सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर किए गए हैं। राज्य में कृषि आय पिछले दो दशकों में 9000 करोड़ से बढ़कर दो लाख पाँच हजार करोड़ रुपए हो गई है। पिछले दो दशकों के दौरान गुजरात की कृषि विकास दर डबल डिजिट के आसपास रही है। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ पचानवे में राज्य का कृषि बजट तीन सौ अट्ठानवे दशमलव तीन चार करोड़ रुपए था, जो वर्ष 2022 से 2023 में 19 गुना की बढ़ोतरी के साथ तीन हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए हो गया है। राज्य सरकार कई फसलों जैसे मूंगफली, उड़द दाल, मूंग दाल, तुअर दाल, चना, सरसों और कपास को न्यूनतम समर्थन मूल्य की दर पर खरीद रही है। पिछले पांच सालों की बात करें तो राज्य के 24 लाख किसानों से बाईस हजार पाँच सौ छियानवे करोड़ रुपए की लागत से पैंतालीस दशमलव एक तीन लाख मीट्रिक टन अनाज न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदकर गुजरात सरकार ने किसानों की आय को सुनिश्चित किया है। खेडूत पोर्टल के जरिए कुल इकसठ दशमलव आठ दो लाख किसानों को पाँच हजार एक सौ सात दशमलव नौ चार करोड़ रुपए की सब्सिडी दी गई है। आइए करते हैं गुजरात की बात और जानते हैं कि सरकार ने कृषि के लिए क्या कदम उठाए हैं। आपदा के समय में राज्य की सरकार हमेशा किसानों के साथ खड़ी रही है। कई प्राकृतिक आपदाओं में राज्य सरकार ने किसानों को आर्थिक मदद दी है। पिछले 20 वर्षों में गुजरात में आणंद, नवसारी, जूनागढ़ और दांतीवाड़ा में चार कृषि विश्वविद्यालय शुरू किए गए हैं। बीज पंजीकरण की प्रक्रिया को ऑनलाइन किया। इसके परिणाम स्वरूप बीजों की नई किस्मों का तेजी से पंजीयन संभव हुआ। किसानों को बीज शीघ्रता से उपलब्ध होने लगा। कलोल में दुनिया के पहले नैनो यूरिया तरल के संयंत्र का शुभारंभ। नैनो फर्टिलाइजर और कीटनाशक दवाइयों के छिड़काव के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी की दिशा में आगे बढ़ता गुजरात। प्राकृतिक कृषि का दायरा बढ़ाने के लिए गुजरात प्राकृतिक कृषि विकास बोर्ड का गठन। गुजरात का डांग जिला सौ फीसदी प्राकृतिक खेती वाला जिला बना। आइए करते हैं गुजरात की बात। कमलम फल यानी कि ड्रैगन फ्रूट की बुआई करने वाले किसानों को एक हजार लाख रुपए तथा कॉम्प्रिहेंसिव हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट के अंतर्गत किसानों को 650 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने का महत्वपूर्ण निर्णय। कमलम फल की बुआई करने वाले किसानों को एक हेक्टेयर की सीमा में प्रति हेक्टेयर अधिकतम तीन लाख रुपए और अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के किसानों को साढ़े चार लाख रुपए की सहायता। आइए करते हैं गुजरात की बात कि मछुआरों को सरकार से क्या मिला है। तटीय क्षेत्र में प्राकृतिक आपदा से नुकसान की स्थिति में मछुआरों को आर्थिक रूप से सहायता के लिए दो लाख रुपए का पैकेज। मछुआरों को डीजल सब्सिडी देने से उनके जीवन में बड़ा बदलाव आया है, जिस वजह से सरकार के प्रति उनकी नाराजगी कम हुई है। मछुआरों को दिए गए किसान क्रेडिट कार्ड से भी मछुआरों को काफी लाभ हो रहा है। आइए करते हैं बात गुजरात की और जानते हैं कि पशुपालकों को इस सरकार से क्या मिला। पिछले 20 सालों में गुजरात में डेयरी सेक्टर का उत्तरोत्तर विकास हुआ है। 20 साल पहले गुजरात में दूध का उत्पादन लगभग 60 लाख मीट्रिक टन था, जो आज बढ़कर लगभग एक सौ अट्ठावन मीट्रिक टन से भी ज्यादा हो गया है। डेयरी द्वारा मिल्क कलेक्शन अच्छा हो रहा है, जिसका सीधा लाभ पशुपालकों को मिल रहा है। आज गुजरात का पशुपालन सेक्टर लगभग बासठ हजार करोड़ रुपए का हो गया है। पशु खरीद के लिए तीन लाख रुपए तक की सहायता की योजना से भी कई किसानों ने पशुपालन को अपनाया है। पशुपालकों और मछुआरों को कृषि के समान ही अल्पावधि के ऋण पर ब्याज राहत देने वाली योजना से इन दोनों सेक्टर के लाखों किसान लाभान्वित हुए हैं। आइए करते हैं गुजरात की बात और जानते हैं कि सरकार ने किसानों को बिजली मुहैया कराने के लिए क्या कदम उठाए हैं। किसान सूर्योदय योजना के तहत राज्य के किसानों को खेती के लिए दिन में बिजली दी जा रही है, ताकि किसान रात रात भर अपने परिवार से दूर खेतों में अपना समय न बिताएं। साल 2002 तक किसानों के सात लाख तैंतीस हजार बिजली कनेक्शन थे, जो 2022 तक बढ़कर तेरह लाख पैंतालीस हजार दो सौ सड़सठ हो गए हैं। किसानों को साल 2002 से अब तक पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की बिजली सब्सिडी प्रदान की जा चुकी है। किसानों के खेतों में नई विद्युत ट्रांसमिशन लाइन और टावर लगाने के लिए दिए जाने वाले सात दशमलव पाँच फीसदी मुआवजे को बढ़ाकर पंद्रह फीसदी किया गया है। राज्य में मजबूत सिंचाई व्यवस्था से सिंचाई व्यवस्था की मजबूती के लिए प्रदेश में उनहत्तर हजार किलोमीटर लंबे कैनाल का नेटवर्क स्थापित किया गया है। वर्ष 2001 में सैंतीस दशमलव नौ छह लाख हेक्टेयर की तुलना में वर्ष 2022 में अड़सठ दशमलव दो नौ लाख हेक्टेयर क्षेत्र तक सिंचाई की सुविधा पहुंच गई है।